हेलो माय यूट्यूब व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ ऐसी बिग मिस्टेक्स जो एक क्रोनिक kidney patient को अवॉइड करनी चाहिए। अगर आपको सीकेडी है, क्रोनिक kidney disease है या किसी भी तरह की किडनी की प्रॉब्लम है, चाहे वो यूटीआई से रिलेटेड हो सकती है, किडनी में स्टोन हो सकता है, किडनी में इन्फ्लेमेशन हो सकती है, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो सकता है, या किसी भी तरह का सिंड्रोम है या किसी भी तरह की किडनी की कॉम्प्लिकेशंस हैं या प्रॉब्लम है, तो आपको ये बड़ी गलतियां अवॉइड करनी चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपका किडनी फंक्शन बिल्कुल नॉर्मल रहे, क्योंकि ये ऐसी बहुत बड़ी गलतियां हैं जो कोई भी किडनी का पेशेंट अक्सर करते रहते हैं, उनको पता भी नहीं रहता है और वो इन सब चीज़ों को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करते और इन गाइडलाइंस को फॉलो ना करने की वजह से और इन बड़ी गलतियों से ना बचने की वजह से उनका किडनी का फंक्शन धीरे धीरे करके खराब होने लगता है और जैसे जैसे टाइम बढ़ता है उनका किडनी का फंक्शन पूरा कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, किडनी खराब होने लगती है और पूरा किडनी डैमेज हो चुकी होती है। तो अगर आप पहले से ही इन गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे और इन बड़ी गलतियों से बचेंगे तो आपका किडनी फंक्शन बिल्कुल नॉर्मल रहेगा और बिल्कुल नेचुरल तरीकों से ही आप किडनी के डैमेज से बच सकते हैं। तो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट मिस्टेक ये है कि पानी कम पीना या सफिशिएंट अमाउंट में पानी नहीं पीना। तो ये कोई भी पेशेंट हो, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, अगर उसको किडनी की प्रॉब्लम है तो वैसे भी उसको इन जनरल पानी ज़्यादा पीना चाहिए। और वैसे भी एक हेल्दी पर्सन के लिए आठ से बारह ग्लास पर डे आपको पानी पीना ही चाहिए, तभी आपका किडनी फंक्शन बिल्कुल नॉर्मल रहेगा, आपके बॉडी में जो टॉक्सिन्स हैं, जो सोल्यूट्स हैं, वो आपके बॉडी से निकल पाएंगे। बट अगर आपको किडनी की प्रॉब्लम है, कोई भी क्रोनिक kidney disease है शुरुआती स्टेज में या किसी भी तरह की किडनी प्रॉब्लम है, तो आपको आठ से दस ग्लास पानी पर डे आपको पीना ही चाहिए, तभी आपकी जो किडनी है वो प्रॉपरली सोल्यूट्स को कंसंट्रेट करके उनको एक्सक्रीट कर पाएगी और आपका जो किडनी में डैमेज हो रहा है वो उससे आप बच पाएंगे। बट यहाँ पे एक ध्यान रखने वाली बात है कि अगर आपको सीकेडी है, क्रोनिक kidney disease है, आप डायलिसिस वगैरह पे हैं और अगर आपको स्टेज थ्री या स्टेज फोर हो चुका है या ज़्यादा स्टेज हो चुका है या बीमारी आपकी बहुत ज़्यादा लेटेस्ट स्टेज पे, आखिरी स्टेज पे चली गई है और उसकी वजह से आपकी जो बॉडी में वाटर रिटेंशन हो रहा है, आपके पैरों में सूजन आ रही है, आपके चेहरे पे सूजन आ रही है, तो आप जो है वो छः से आठ ग्लास पानी तक लिमिट कर सकते हैं। बिकॉज अगर आप आठ ग्लास से ज़्यादा पानी पियेंगे तो हो सकता है कि आपकी बॉडी उसको एक्सक्रीट ना कर पाए, उसको फ्लश ना कर पाए, तो उस सिचुएशन में आपको फिर भी आठ ग्लास पानी पर डे आपको फिर भी पीना ही है। दूसरी इंपॉर्टेंट और बहुत बड़ी मिस्टेक किडनी के पेशेंट ये करते हैं कि वो सॉल्ट इंटेक उनकी डाइट में बहुत ज़्यादा रहता है, वो नमक बहुत ज़्यादा खाते हैं। तो अगर आप नमक अपनी डाइट में बहुत ज़्यादा लेते हैं तो भी आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, आपकी किडनी जो है वो डैमेज शुरू हो जाएगा, बिकॉज आपका जो बीपी है वो बढ़ने लगेगा और जो किडनी की जो वेसल्स हैं उसमें डैमेज शुरू हो जाएगा। वैसे भी अगर एक हेल्दी पर्सन है, उसको किसी भी तरह की किडनी प्रॉब्लम नहीं है, तो उसको भी two point three grams per day ही नमक पर डे अपने डाइट में लेना चाहिए। बट अगर आपको किडनी की परेशानी है, अगर आपको बीपी की परेशानी है, ब्लड प्रेशर आपका बढ़ा रहता है, तो उस सिचुएशन में आपको जो नमक है वो 1.6 ग्राम पर डे यानी लगभग डेढ़ ग्राम पर डे के हिसाब से ही लेना है। डेढ़ ग्राम से ज्यादा अगर आप अपनी डाइट में नमक लेंगे तो वो आपके लिए दिक्कत कर सकती है। तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट मिस्टेक ये है कि आपको जो टोटल प्रोटीन का जो इंटेक है वो कम करना है। हर जगह यही सुनने में आता है कि प्रोटीन आपको बहुत ज्यादा लेना है, आपको प्रोटीन डाइट लेनी है, बट प्रोटीन डाइट आपको लेनी है बट बहुत ज्यादा एक्सेस में नहीं लेनी है। जो लेटेस्ट गाइडलाइंस हैं प्रोटीन इंटेक की, आपको उसी को फॉलो करना है और उससे ज्यादा आपको प्रोटीन नहीं लेना है, बिकॉज अगर आप एक्सेस अमाउंट में प्रोटीन लेंगे तो आपकी किडनीज पे उसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, किडनी हैवी प्रोटीन लोड को नहीं संभाल पाएगी और उस सिचुएशन में भी आपकी किडनी में डैमेज शुरू हो सकता है। प्रोटीन का जो इंटेक है, अगर आप हेल्दी पर्सन है, आपको किसी भी तरह की कोई भी किडनी की परेशानी नहीं है, तो पॉइंट एट से वन ग्राम पर डे आप ले सकते हैं। मतलब कि अगर आपका वेट सिक्सटी के जी है तो आप साठ ग्राम प्रोटीन पर डे ले सकते हैं।
बट अगर आपको किडनी की परेशानी है तो आपको 0.6 ग्राम पर डे के हिसाब से प्रोटीन लेना है। तो लेटेस्ट गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग जो प्रोटीन इंटेक है वो आपको 0.6 टू 0.8 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से लेना है। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर आपका वेट 60 केजी है या 70 केजी है तो 0.6 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए और उतना ही प्रोटीन आपको एक दिन में लेना है। अगली जो बड़ी मिस्टेक किडनी के पेशेंट ये करते हैं कि वो कोई भी एंटीबायोटिक, अगर आपको प्रॉब्लम हो जाती है, किसी भी तरह का दर्द होता है, तो वो ओवरडोज में पेन किलर ले लेते हैं या एंटीबायोटिक ले लेते हैं। तो आपकी किडनी का फंक्शन ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज्ड है, आपकी किडनी जो है वो दवाओं को एक्सक्रीट वैसे भी नहीं कर पाएगी। जो भी दवा आप खाते हैं, चाहे वो पेन किलर हो या एंटीबायोटिक्स हो, वो आपकी बॉडी में ब्लड में तो जाती है, बट वो, वो आपकी बॉडी से जो एलिमिनेट होती है, वो निकलती है, वो यूरिन के रास्ते से ही निकलती है। तो अगर आपको कोई भी दवा खानी है, कोई भी एंटीबायोटिक लेनी है या कोई भी पेन किलर लेना है तो हमेशा अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग ही लेना है और आपको ये अपने डॉक्टर से डिस्कस करना है कि आपको किडनी की परेशानी है, आपका जो किडनी फंक्शन टेस्ट है वो कॉम्प्रोमाइज है। बिकॉज अगर आप कोई भी दवा ओवरडोज में ले लेंगे, अपने मन से ले लेंगे, या जब भी आपको कोई भी छोटी मोटी प्रॉब्लम होगी तो आप फ़ौरन ही एंटीबायोटिक खाने लगते हैं या पेन किलर खाने लगते हैं, तो उसकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आपकी किडनी है उसमें बहुत ज़्यादा डैमेज हो सकता है, स्पेशली जो एनसेड्स हैं, पेन किलर्स हैं, उसमें जो किडनी डैमेज है वो बहुत ही सीवियर हो सकता है और आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत उठानी पड़ सकती है। इसके अलावा जो नेक्स्ट बिग मिस्टेक है कि अगर आपको वॉशरूम जाना है, अगर आपको पेशाब लगी हुई है, आपको यूरिन जाना है, तो फ़ौरन ही आप यूरिन जाइए। आपको यूरिन लगने के बाद आपको अपना यूरिन होल्ड नहीं करना है, बिकॉज अगर आप वॉशरूम नहीं जाते हैं, आपको वॉशरूम की अर्ज फील हो रही है, आपको जाना है, उसके बाद भी आप नहीं जाते हैं, तो आपके ब्लैडर में जो है वो यूरिन का इन्फेक्शन हो सकता है। बिकॉज आपके ब्लैडर में अगर यूरिन बहुत ज़्यादा देर तक वो स्टे करेगा तो उसकी वजह से बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, आपको यूटीआई हो सकता है, उसकी वजह से आपको किडनी स्टोन्स वगैरह भी हो सकते हैं। और ऑलरेडी आपका किडनी फंक्शन कॉम्प्रोमाइज्ड है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से आपको और भी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। इसलिए जब भी आपको वॉशरूम जाने की जरूरत हो तो फ़ौरन ही आपको वॉशरूम चले जाना चाहिए। तो अगली बिग मिस्टेक ये है कि आपको स्मोकिंग है, अल्कोहल है या किसी भी तरह की ड्रग एडिक्शन है, तो ये सारी चीज़ें इन जनरल आपको अवॉइड करनी चाहिए, बिकॉज ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपके जो ब्लड प्रेशर है उसको बढ़ा सकती हैं, जो आपकी किडनी को ऑलरेडी डैमेज कर सकती हैं। तो स्मोकिंग, अल्कोहल, ये सारी चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। उसके अलावा कैफीन, कैफीन बहुत ज़्यादा ओवरडोज में आपको अवॉइड करना चाहिए। लो अमाउंट में तो ठीक है, वो बेनिफिशियल हो सकता है। कॉफ़ी आप one to two cups per day आप लेते हैं तो ठीक है, वो बेनिफिशियल हो सकती है। बट अगर आप ओवरडोज में कोई भी चीज़ लेते हैं, चाहे वो कैफीन हो, किसी भी चीज़ में हो, तो वो आपके लिए हार्मफुल हो सकती है। तो अगली बड़ी गलती जो किडनी के मरीज ये करते हैं कि वो अपनी स्लीप प्रॉपर नहीं लेते हैं। किडनी की प्रॉब्लम की वजह से हो सकता है नींद उनको प्रॉपरली ना आ रही हो, ऑलरेडी उनकी नींद हो सकता है कि खराब हो, उनको प्रॉपरली नींद ना आ रही हो। बट कोशिश ये करनी चाहिए कि आपको नींद जो है वो प्रॉपरली लेनी चाहिए। Minimum seven hours to eight hours आपको पर डे आपको नींद लेनी है, बिकॉज अगर आप प्रॉपर नींद लेंगे तो आपका जो हार्मोनल बैलेंस है वो बना रहेगा, स्ट्रेस हार्मोन्स के लेवल्स आपकी बॉडी में रेगुलेट रहेंगे, कम रहेंगे, तो उसकी वजह से आपकी किडनी पे जो खराब असर है वो नहीं पड़ेगा, आपकी किडनी में जो डैमेज है वो नहीं होगा। तो अगर आप प्रॉपरली नींद लेते हैं तो आपकी किडनीज के लिए वो बेनिफिशियल है। इसके अलावा जो इन जनरल कुछ गाइडलाइंस हैं, जैसे कि आपको अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना है, बीपी की परेशानी है तो आपको रेगुलर अपनी दवाइयाँ खानी है ताकि आपकी जो किडनी में डैमेज ना हो, बिकॉज ब्लड प्रेशर के मरीजों में ऑलरेडी जो किडनी के वेसल्स हैं उसमें डैमेज हो रहा होता है। उसके अलावा जो डायबिटीज़ है उसमें डायबिटिक नेफ्रोपैथी हो जाती है, तो उसमें भी किडनी में बहुत ज़्यादा सीवियर डैमेज हो जाता है, आपका क्रिएटिनिन वगैरह बढ़ सकता है। तो उस सिचुएशन में आपको बीपी है, शुगर है, ये सारी जो बड़ी बीमारियां हैं इससे आपको कंट्रोल करना है। आपको जो ब्लड शुगर लेवल्स हैं उसको कंट्रोल करने हैं, आपकी जो दवाइयाँ हैं वो रेगुलर आपको खानी है, डाइट में जो परहेज है आपको करना है और एक्सरसाइज आपको रेगुलरली करनी है। तो ये थी कुछ बहुत बड़ी गलतियाँ जो किडनी के मरीज़ ज़्यादातर करते हैं, खासकर जो सीकेडी के पेशेंट हैं या डायलिसिस पे जो पेशेंट हैं या उनको किसी भी तरह की किडनी की परेशानी है, तो ये बिग मिस्टेक्स आपको अवॉइड करनी है ताकि आपका जो किडनी फंक्शन है वो बिल्कुल नॉर्मल लगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिशियल इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुँचाई जा सके।